फाइनली मैं रेडी हो गई और पहुंच गई हूँ हिबिस्कस के सैफरन होटल में, जहाँ पे आज सेलिब्रेशन हो रहा है हमारे इंस्टाग्राम के 500 के का। तो सबसे पहले पहुँचे हुए जो हमारे फॉलोअर्स थे, मैं उन सबसे मिली, फिर मैंने डेकोर देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा और धीरे धीरे करके और भी लोग आने लगे। इतनी खुशी हो रही थी ना, मैं आप सबको बता नहीं सकती। फिर सबके साथ हमने खूब सारी फ़ोटोज़ खिंचवाई, बातें करी, बहुत मस्ती करी। माना बहुत बुरा एपिसोड हुआ था, मेरी ड्रेस जल गई थी, मैं बहुत रोई, मुझे बहुत अफसोस उसका एंड तक होता रहा पूरे दिन तक। इनफैक्ट आज भी इतने दिन बाद भी जब मैं ये वॉइस ओवर कर रही हूँ तो मुझे बहुत अफसोस हो रहा है मेरी उस ड्रेस का, मुझे बहुत प्यार था उस ड्रेस से। एंड इतने सारे फॉलोअर्स, इन सबको मिलके ना इतनी खुशी हुई, मैं आपको क्या बताऊँ। सबने खूब इन्जॉय किया वहाँ पे, हमने बातें की। पहले जब हम सब मिले ना, हम सब चुप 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 बैठे थे, फिर नाश्ते पे लग गए। नाश्ते में हमारे पास स्प्रिंग रोल थे, कबाब थे और ये देखिए चिली पनीर, पास्ता, सैंडविचेस, बहुत कुछ था। फिर जैसे ही नाश्ता हुआ ना, उसके बाद धीरे धीरे सब लोग खुलने लगे, आपस में बातें करने लगे और खूब इन्जॉय करने लगे। फिर केक कटिंग का टाइम हो रहा था, तो फिर मैंने सोचा कि अब चलो थोड़ा सा मैं भी उठ के ना सबसे आ, केक कटिंग पे एक दूसरे को लोगों को मिलवाती हूँ ताकि सब आपस में बात कर सके। लेकिन हमारा फ़ोटो सेशन ही ख़त्म नहीं होता है, इतना लंबा हमारा फ़ोटो सेशन चल रहा था। कुछ फ्रेंड्स दूर से आए थे तो वो लेट पहुँचे थे बस। फिर जब तक सारे लोग आ गए थे, फाइव थर्टी हो गया था, तो हमने फटाफट केक काटी। होटल वालों ने बहुत ही सुंदर केक बनवाई थी, इंस्टाग्राम का लोगो और मेरा लोगो लगवा के बहुत ही अच्छी लगी वो केक एंड सच में बेहद टेस्टी थी। तो हम लोगों ने सोचा कि चलो सारे इकट्ठे हो जाएं। एंड जो जो मैंने उन लोगों को उस वक्त कहा था वही मैं आप सबको कहना चाहूँगी। Thank you so much, आप सबकी प्यार, ब्लेसिंग्स, इन सब का नतीजा है जो हम यहाँ पे हैं। Thank you so much friend. फिर केक काटते वक्त मुझे याद आया, यार ऐसे मज़ा नहीं आता है केक काटने में, कोई बच्चे हैं तो सारे बच्चे आ जाओ, सब बच्चों के साथ मिल के हम केक काटेंगे। सो बस हम सब ने फिर केक कटिंग की। उसके बाद केक खाने के बाद तो फिर मैंने बोलना शुरू किया और सब ने आके बोलना शुरू किया। फिर हम सब आपस में घुल मिल के बातें करने लगे और हमने बहुत इन्जॉय किया। हमने बहुत सारी बातें की और वीडियो में तो मैं आप लोग को नहीं बता रही हूँ कि हमने क्या बातें की, लेकिन हाँ मैं इंडिविजुअली हर एक की रील डालूँगी ताकि आप लोग देख सको कि हमने क्या बातें की, क्या मस्तियाँ की, क्या जोक्स मैंने सुनाई। <laughs> बहुत मज़ा आया। In fact this was one of the best day मेरी लाइफ का। मतलब मुझे उम्मीद नहीं थी कि हम ऐसा कुछ करेंगे और लोग आ भी जाएंगे एंड इतना अच्छा होगा एंड सब लोग इतना प्यार दिया ना कि uh, ऐसे लगता है कि uh, और कुछ हो ना हो, ये जो मेरी कमाई है ना, जो आप सबका प्यार और दुआ है, ये इससे बड़ा तो लाइफ में कुछ हो ही नहीं सकता है। तो रील्स देखना मत भूलेगा, हम सबके साथ क्या बातें की ना वो ज़रूर डालेंगे।
लास्ट में फिर से हमने कुछ फ़ोटो सेशन किए और हमने सबको रिटर्न गिफ्ट में आ, साबुन और परफ्यूम दिए थे। तो साबुन हमारे उत्तराखंड से एक फॉलोअर आई थी, वो ऑर्गेनिक साबुन सेल करती है, वो वही लेके आई थी और मैं सबके लिए परफ्यूम्स लेके आई थी, तो हमने वो सबको दिए एंड सब बेहद खुश है और हम भी बहुत खुश हैं। एक बार फिर तहे दिल से आप सबका शुक्रिया जो आ सके और ना पर हमें अपनी दुआओं में।